रेलवे के विभागीय परीक्षाओं के लिए राजभाषा का प्रश्न उत्तर सेट संख्या थ्री। अभी तक हमने दो सेट 25-25 प्रश्न का भेजा है और ये अभी तीसरा है। तो आइए शुरू करते हैं इक्यावन नंबर से, इक्यावन से पचहत्तर तक रहेगा। इक्यावन, संसदीय राजभाषा समिति की कितनी उप समितियाँ हैं? यानी राजभाषा समिति की उप समिति तीन उप समितियाँ हैं। बावन, संसदीय राजभाषा समिति का मुख्य कार्य क्या है? राजभाषा समिति का मुख्य कार्य क्या है? तो वह हिंदी के प्रगामी प्रयोग की समीक्षा करना, यानी हिंदी का जो प्रयोग हो रहा है उसका समीक्षा करना। तिरपन, नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष नगर में स्थित केंद्र सरकार के कार्यालय के वरिष्ठतम अधिकारी होते हैं, जो सीनियर मोस्ट ऑफिसर रहते हैं वही इसके अध्यक्ष होते हैं। चौवन, राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठकों की अवधि क्या है? राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठकों की अवधि तीन महीने में एक बार है। तीन महीने में एक बार अवश्य होती है बैठक। पचपन, नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठकों की अवधि क्या है? तो यह नगर की है, प्रश्न को थोड़ा सा ध्यान देंगे तो यह छः महीने में एक बार होती है। तो वो जो संसदीय समिति का कार्यान्वयन समिति था वो तीन महीने में और यह नगर का छः महीने में। छप्पन, राजभाषा का वार्षिक कार्यक्रम कौन तैयार करता है? राजभाषा का वार्षिक कार्यक्रम राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय में स्थित है, वही इसे वार्षिक कार्यक्रम तैयार करता है। संतावन, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए निर्धारित हिंदी पाठ्यक्रम कौन-कौन सी हैं? हिंदी पाठ्यक्रम तीन प्रकार के हैं, प्रबोध, प्रवीण और प्राज्ञ। तीन प्रकार के हिंदी कार्यक्रम हैं, हिंदी पाठ्यक्रम है प्रबोध, प्रवीण और प्राज्ञ। अंठावन, हिंदी शिक्षण योजना का अंतर्गत निर्धारित हिंदी पाठ्यक्रम की परीक्षाएँ वर्ष में कितनी बार ली जाती है? तो यह वर्ष में दो बार होती है। यह जो परीक्षा होती है वर्ष में दो बार होती है। उनसठ, हिंदी प्रबोध, प्रवीण और प्राज्ञ पाठ्यक्रम की अवधि क्या है? कितने दिनों की होती है या इसकी अवधि कितने होती है? तो यह पाँच महीने की होती है। तीनों प्रवीण, प्रबोध और प्राज्ञ पाँच पाँच महीने की कोर्स है। साठ, केंद्र सरकार के लिपिकीय कर्मचारियों के लिए निर्धारित अंतिम पाठ्यक्रम क्या है? तो जो क्लरिकल स्टाफ हैं उनके लिए प्राज्ञ पाठ्यक्रम अंतिम है, प्राज्ञ वो कोर्स कर सकते हैं। इकसठ, हिंदी पाठ्यक्रमों में प्रशिक्षण के लिए केंद्र सरकार के कर्मचारियों को कौन सी प्रशिक्षण सुविधाएँ उपलब्ध है? तो इसमें चार तरह से है, पहला नियमित, दूसरा गहन, तीसरा पत्राचार और चौथा प्राइवेट।
बासठ, नियमित हिंदी भाषा पाठ्यक्रमों की परीक्षाएँ किस किस महीने में ली जाती है? तो यह परीक्षाएँ किस किस महीने में ली जाती है? तो इसका उत्तर है प्रत्येक वर्ष मई में और नवंबर में लिया जाता है। तिरसठ, नियमित हिंदी भाषा पाठ्यक्रमों का सत्र किस किस महीने में आरंभ होता है? तो यह जनवरी और जुलाई में इसका पाठ्यक्रम आरंभ होता है। जनवरी और जुलाई इसका उत्तर है। चौंसठ, मातृभाषा के आधार पर केंद्रीय कर्मचारियों को कितनी कोटियों में वर्गीकृत किया गया है? तो यह केंद्रीय कर्मचारियों को कोटि क, ख, ग और घ चार कोटि में बांटा गया है, चार कोटि में वर्गीकृत किया गया है। पैंसठ, मातृभाषा के अनुसार कोटि क में वर्गीकृत कर्मचारी कौन कौन हैं? कोटि क के अंतर्गत कौन कौन से कर्मचारी आते हैं? तो कोटि क के अंतर्गत जिनकी मातृभाषा हिंदी या हिंदुस्तानी या उसकी बोली है, तो हिंदी बोली है वो क के अंतर्गत आते हैं। मातृभाषा के अनुसार कोटि ख में वर्गीकृत कर्मचारी कौन है? यानी पहले क में देखें, अभी ख में कौन कौन से कर्मचारी आते हैं? तो ख के अंतर्गत जिनकी मातृभाषा उर्दू, पंजाबी, कश्मीरी, पश्तो या कोई अन्य संबद्ध भाषा है। सड़सठ, सामान्य कार्य के अतिरिक्त राजभाषा कार्यान्वयन समिति का कार्य देखने वाले कर्मचारी को प्रतिमाह कितना मानदेय दिया जाता है? तो इनको तीन सौ रुपये प्रति माह का मानदेय दिया जाता है। अड़सठ, मातृभाषा के अनुसार कोटि ग में वर्गीकृत कर्मचारी कौन कौन हैं? पहले क, ख देखे, अभी ग के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? तो इसका उत्तर है जिनकी मातृभाषा मराठी, गुजराती, बंगाली, उड़िया, असमिया और सिंधी हैं, वो ग के अंतर्गत आते हैं। उनहत्तर, मातृभाषा के अनुसार कोटि घ में वर्गीकृत कर्मचारी कौन कौन हैं? तो घ के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं? तो जिनकी मातृभाषा दक्षिण भारतीय भाषा या अंग्रेजी है, यानी जो जितने भी दक्षिण भारतीय के लोग हैं, जो दक्षिण भारतीय भाषा वाले हैं, वो घ के अंतर्गत आते हैं। सत्तर, रेलवे बोर्ड की राजभाषा व्यक्तिगत नगद पुरस्कार योजना के अंतर्गत जोनल रेलवे से कितने अधिकारियों ऑब्लिक कर्मचारियों को पुरस्कृत किया जाता है? तो यह जोनल से चार लोगों को पुरस्कृत किया जाता है।
इकहत्तर, सामूहिक नगद पुरस्कार योजना के अंतर्गत मुख्यालय को दी जाने वाली पुरस्कार की राशि क्या है तथा कितने कर्मियों में वितरित की जाती है? इसके जो पुरस्कार की राशि है वह नौ हज़ार रुपये है और छः कर्मियों में बराबर बराबर वर्गीकृत बांटा जाता है। बहत्तर, सामूहिक नगद पुरस्कार योजना के अंतर्गत किसी मंडल को दी जाने वाली पुरस्कार की राशि क्या है और कितने कर्मियों में वितरित की जाती है? तो इसकी राशि छः हज़ार रुपये है और यह पाँच कर्मियों में बराबर बराबर वितरित किया जाता है। तिहत्तर, सामूहिक नगद पुरस्कार योजना के अंतर्गत किसी कारखाना को दी जाने वाली पुरस्कार की राशि क्या है तथा कितने कर्मियों में वितरित की जाती है? यह कारखाना वालों के लिए है चार हज़ार रुपये और पाँच कर्मियों में बराबर बराबर वितरित किया जाता है। चौहत्तर, नाम, पदनाम तथा साइन बोर्ड को किस भाषा क्रम में प्रदर्शित किया जाना है? यानी नाम रहता है, पदनाम रहता है और साइन बोर्ड तीन भाषाएं में होती है। तो पहला प्रादेशिक भाषा, दूसरा हिंदी भाषा, उसके बाद अंग्रेजी भाषा। यानी जो प्रादेशिक भाषा है उसे फर्स्ट प्रायोरिटी में दिया जाता है, फिर हिंदी, फिर अंग्रेजी। पचहत्तर, रबर की मुहरों को किस भाषा क्रम में तैयार किया जाता है? तो यह इसका जो उत्तर है, इसका उत्तर है हिंदी व अंग्रेजी। पहले हिंदी फिर अंग्रेजी। ये था इक्यावन से लेके पचहत्तर तक का प्रश्न व उत्तर। अगले वीडियो में को पाने के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक बटन अवश्य दबाएं। थैंक.